हलो व्रीवन आप लोग का बहुत बहुत सुभागत है स्टाडी पॉइंट यूटूब चानल पर आज के इस पट्रिकुलर वीडियो शेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे जहारकन राजस से सम्मंदित कुछ इंपोर्टन जीके के कोशन जो कि आपके आने वाले एक्जाम के लिए इंपोर्टन है इससे पहले जहारकन राजस के जीके के वीडियो चैनल पर और अर्रेडी अप्लोड़ेड है साइंस, मैंस, रीजन्ण के भी प्लेइस्ट बनी हुए तो आपन वीडियो को अपट भी देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ इंपोर्टन जारकन राजससमदित जीके के वीडियो का लिंक दिया हुआ है आप सामने चार अप्शन दिया हुआ है वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपसे एक important question पूछूंगी जिसका आंसर आपको comment section में देना है तो पहला question है डोलमाइट का मुख्य उत्पादक जिला कौन सा है आपके सामने चार option दिया हुआ है हजारी बाद, पलामू, सराय केला या राची तो इस question correct answer हो जाएगा option number B पलामू ठीक है पलामू जो है डोलमाइट का मुख्य उत्पादक जिला है अगर हमनों बात करें जहार कर राजिसे नेक्स कोशन है यूरेनियम ऐस का भंडार कहां पाया जाता है लिब्रा ब्रू जादू गोडा कोडरमा या पलामू तो इस question का correct answer हो जादू गोड़ा देखे इस question को मैंने कई बार discuss किया और कई बार पुछा गया भी प्रेश्ण है important question है यह नेक्स कोशन आपको बताना है कि निम लिखित में से कौन सा कथन गलत है ठीके पहला दिया हुआ है कि टिसको को पहली बार लोहे का उत्पादन 1911 में शुरूआ था यह correct है तूसरा दियावा टिसको का वर्तमान नाम टाटा स्टील है यह भी सही है तीसरा दियावा लौस प प्रथम सही अंत्र 1907 में स्थापित किया गया था यह भी कतन हमारा सही है चोगा कतन दियावा है पिसको को कोईला जो जहर से प्राक्त होता है तो यह कतन आपका गलत है ठीक है तो ऑप्शन नमबर डी हो जाया गया है यहाँ पे हमारा सही अंसर फोर्त कोईशन पर हम लोग आते हैं कोईशन है लफार्ज सिमेंट सहींत्र कहां पर इस्तित है हजारी बाप जमशेदपुर राची या बोकारो तो इस कोईशन हो एक प्रथम सिमेंट उद्दो किस थापना कब की गई थी तो यह की गई थी 1921 में 1921 में प्रथम सिमेंट उद्योग की स्थापना की गई थी जारकन राज में तो option number B हो जा गई आप है हमारा सही answer देखे सभी question जो मैं discuss कर रही हूं important है एक्जाम में पूछे गए प्रश्ना है खलारी सिमेंट सहींतर की स्थापना किसके द्वारा की गई तो यह की गई थी ACC के द्वारा खलारी सिमेंट की स्थापना की गई थी तो यहाँ पर option B हो जाएगा हमारा सही answer नेक्ट कोर्शन में आपको बताना है कि निम में से कौन सा कथन गलत है ध्यान देजेगा पूछा है कौन सा कथन गलत है आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है पहला दिया हुआ है जारकंड का भारी उद्द्योग वाला जिला रांची है यह स्टेट्मन आपका सही है दूसरा दियावा है हेवी इंजिएन कोर्परेशन के स्थापना 1958 में की गई थी यह भी सही दियावा है तीसरा दियावा जहारकंड के मुरी में अलमूनियम का प्रसिद्ध कार खाना है कर खाना नहीं कार खाना होगा तो यहां पर सभी कतन हमा लग से पूछा गया है और पूछा जा सकता है क्योंकि इंपोर्टेंट ही है अगला प्रशन है आपके सामने जहारकंड में टिन प्लेट कंपनी ओफ इंडिया की स्थापना कपी गई थी आपके सामने चार आप्शन है 1921, 1920, 1945 या 1925 तो यहां पर 1920 हो जाएगा हमारा सही आं कि 2011 जंगर्णा के अनुसाद जारकंड में जनसंक्या घनत्व कितना है तो बात कीजाएगा के जंगर्णा के उसाद जारकंड की जनसंक्या घनत्व पॉपलेशन डंसिटी है कितनी यह है 414 ठीक है 414 important question है यह भी पूछ आ सकता है प्रेशन नेक्स्ट कॉशन है आपके सामने 2011 की जनगर्ना के संबन में कौन सा कथन गलत है पहला दिया हूआ है जनगर्ना के अंशार जhanakन की अबादी इतनी है ये कथन सही है दूसरा दिया हूआ अनुसूचित जातिों की जन्संख्या में प्रतिशत 12.1% है यह भी कतन हमारा सही दिया हुआ है, तीसरा दिया हुआ है, सरवादिक जन संक्या विर्दी दरवाला जिला, कोड रमा था, यह भी हमारा सही चोथा दिया हुआ है, जन संक्या की दृष्टी से सबसे छोटा प्रमंडल कुल्हान है, तो यह हमारा जो स्टेट्मेंट है, यह ग इससे उचा जल प्रपात कौन सा है हुंडरू बुड़ा बान बुड़ा गांग मिर्चिया या गौतम धारा इसकोशन करेक्ट अन्सवेगा सबसे उचा दितिये जल प्रपात कौन सा है यह हुंडरू आपको कमें श्रेक्षन बताना है कि छारक्ण राजी का सबसे उचा जल सबसे बड़ा हवाई अड़ा है यह कतन हमारा सही है दूसरा दिया वाय दित्विय सर्वोच सिकर पहाड़ी है कौन सी संथाली भासा की लिपी ओल चीकी चुकी है तो यह भी हमारा कतन सही है तो डी हमारा हो जाएगा सही आंसर क्योंकि सभी कतन हमारे यहाँ पर सही है नेक्ट कोशन निम्लिकित में ते कौन सा कतन गलत है आपको बताना है पहला दिया वाय राज की कारपाली का शक्ति का प्रधान राजपाल होता है गवर्नर होता है यह भी हमारा कतन सही है दूसरा दिया वाय राज के समस्त कारवाही ही मुख्यमंत्री के नाम पर की जाती है न पर आप्ष्ण नम्र भी हो जाए करेक्ट आंसे क्यूंकि राजपाल के समस्ते कारवाही मुख्यमंत्री के नाम पर नहीं गवर्णर राजपाल के नाम पर की जाती है नेक्ट कोशन है राजपाल पत का वर्णर हमारे समिधान के किस अनुश्यद में है तो राजपाल गवर्णर इसका वर्णर हमारे कॉंस्तिशन के आर्टिकल 155 में बताया गया है आर्टिकल 155 में नेक्ट कोशन पर हम लोग आते हैं कि निमलिकित मैं से कौन से कतन गलात है आपको बताना है पहला दिया वायाँ ज्छारकंड में जिला परिश्यदों की संक्यात चौबिस है यह कतन हमारा सही है दूसरा दिया वाया ज्छारकंड में पंचाइदी व्यवस्था में महिलाओं के लिए 33 प्रतिशत आरक्शित है य हाँ जारकंट का तेसवा जिला कौनसा बना तो सिस सि इंपॉर्टैन्ट यह कोशण इंपॉर्टैन्ट और सी का सभार्ट जाएगा लगा हूंत थी कि कि तेसवा जिला कौनसा था था प्रथआ सुझत 1 बिए कौश निमकित में कौन से कथन गलत है आपको बताना है पहला कथन दिया हुआ है खूटidas का निर्माण राची से अलग करके बनाये यह कहतन सबस्क्राइब रामगाड घ़ल लोग लाइक एंड शेर जरूर कीज़ेगा ठीक है और कितने कोशन आपके सही हो यह भी बताएगा कोशन दियावा कौन से कथन गलत है पहला दियावा जारकर्ण में वर्तमान में पांच प्रमंडल है अपसुल्टी राइट दूसरा दियावा उत्री छोटा नापपूर प्र प्रमंडल का मुख्याले मेदनी नगर है यह भी सही तो ऑप्षन भी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर पहला तीसरा चौथा कर्दन सही है इनको आपको याद कर लेना है नेक्स्ट को समिधान में अनुसूचित जनजाती के और किस अनुशेद में परिभासित किया गया है तो इस कोशन करेक्ट आसे होगा आर्टिकल 342 ठीक है 342 आर्टिकल में बात के समिधान में अनुसूचित जनजाती यानि की स्ट को बताया गया है नेक्स कोशन इव्पृशन में से कौन सा कतन गलत है छार ऑप्षन आपको सामने दिया हुआ है पहला दिया हुआ है ज्ञार कंड में अनुसूचित जनजाती 27 प्रतिशत है बिलकुल सही ज्यार ग्मान 32 जन जाती है तीसा दियावा जन जाती है, अर्थ वबस्ता का मुक्य आधार किशिय बिल्कुल सही, तो यह पर सभी कतन सही है, तो option number 2 हो जाएगा हमारा सही आंसर है, क्यूंकि इसमें कोई भी कतन गलत नहीं है, तीनों आपको अच्छे से आत कलेना है, जारकन के किस जिले में प्रतिशत क कि द्रिश्टी से सरवाधिक जन जाती अब आती है, राची हजारी बाग गुमला या कोड्रमा, तो इस कोशन करेक्ट आंसर गुमला, option C जाब है, correct, answer important question है, अगला कोशन निमें कितने से कौन से कथन गलत है, ठीक है, आपको पताना है कौन से कथन गलत है, पहला दियावा ह संथाल जन जाती एक विवाह की प्रथा है, ठीक है, पहला सही है, संथाली में विवाह को बापला का जाता है, ये भी सही है, तीसा दियावा है, संथाली में 12 गोतर पाए जाता है, ये भी सही है, संथालों में 5 हंड पाए जाता है, ये हमारा कतन गलत है, तो option D हो जाएगा संथाल गाउँ का गाउँ प्रधान क्या कहलाता है पाहन मुहतो मुंडा या मांची तो इस म्लग रेट अंस होएगा क्या uh आप्षिन नमबर डी हो जायगा हमारा यहां पर सही अंसर को कुछिन है अ बिटलाहा संथाल समाज में क्या थी धर्म विवाग गोत्र्य सजा तो इस को चुर्चिन करेक्ट अंसर यह फिर इंप्टरेट यह फो जाएगा हमारा सही अंसर कुछिन ने संथाल में वदु मूलिक क्या कहा जाता है को न कहा जाता है option number C हो जाएगा हमारा सही answer कोशन है निम्हें कितने सो कुण सा कहतन गर्लत आपको बताना है चार option आपके सामने दिया हुआ है पहला दिया हुआ संथाल में पत्ता है संथालों में 10 राख पाया जाते हैं सही है पंचायत का मुख्या मांजी के लाता अभी मैंने डिसकस किया सही है या इमने से तीरों कथन हमारा सही तो ऑप्शन अमड़ी हो जाएगा हमारा सही अंसर ये तीनों कथन आप कोच्छे से याद कर लेना है इनसे कोच्छन पूछा जा सकता है लग से ये कोच्छन जिसका आपको कमेंट्रेक्शन में देना है कोच्छन संथालों के तहौर का शुरुवाती महिना कौन सा होता है आपके सामने चार ओप्शन दिया हुआ है फागुन कार्थिक अशाड या सावन इस कोशन को अपना कमेंट्रेक्शन जार करनके उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया वीडियो को जरूर देखेगा वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीज़ेगा थैंक्यू सो मुच वाचिंग थैंक्यू